तुलसी विवाह, जिसे कि देव उठायनी एकादशी भी कहा जाता है, यह कार्तिक महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को मनाई जाती है, जो कि इस वर्ष 15 नवंबर 2021 को मनाई जाएगी। ऐसी मान्यता है कि इस दिन विष्णु जी घोर निद्रा के बाद चार महीने के बाद जागते हैं। इसके अलावा आज के दिन तुलसी जी का विवाह विष्णु जी के अवतार शालीमाग जी के साथ किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि आज के दिन के बाद तुलसी जी अपने वैकुंठ धाम की तरफ प्रस्थान कर जाती हैं। आज के दिन पूजा करने से मोक्ष प्राप्ति होती है। जिन जातकों की लड़कियां नहीं होती यानी कन्याएं नहीं होती, उन्हें ज़िंदगी में एक बार तुलसी विवाह ज़रूर करना चाहिए। ऐसा करने से उन्हें विष्णु जी का आशीर्वाद मिलता है और मोक्ष प्राप्ति होती है। इसके अलावा जिन जातकों की कुंडली में शादी रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम है, संतान रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम है, या जिन जातकों के दाम्पत्य जीवन में कोई प्रॉब्लम है, उन्हें ज़िंदगी में तुलसी विवाह ज़रूर कराना चाहिए। ऐसा करने से दाम्पत्य जीवन ठीक होता है। जिन जातकों की शादी विवाह में अड़चनें आ रही हैं, उन्हें भी आज के दिन व्रत और पूजा पाठ करना चाहिए और शाम के वक्त तुलसी जी का विवाह कराना चाहिए। ऐसा करने से उनकी लाइफ में जो शादी रिगार्डिंग प्रॉब्लम आ रही है वो सारे कष्ट खत्म हो जाते हैं। आज के दिन पूजा करने से विष्णु जी और तुलसी जी दोनों का ही आशीर्वाद प्राप्त होता है। आइए बात करते हैं कि आज के दिन का शुभ मुहूर्त क्या है। तुलसी विवाह का शुभ मुहूर्त शाम के साढ़े पाँच बजे से लेकर साढ़े सात बजे तक का है। दिन में पूजा पाठ आप पूरा संपूर्ण दिन कर सकते हैं, परंतु विवाह का जो समय है वो ये आ रहा है। आइए बात करते हैं कि आज के दिन पूजा कैसे की जाती है या तुलसी जी का विवाह कैसा कराना चाहिए। सबसे पहले तुलसी जी का एक पेड़ लेना चाहिए जिसे एक गमले में लगाना चाहिए। ये जो गमला होता है इसको गेहुए रंग से रंग देना चाहिए। इसके बाद तुलसी जी को चुनरी चढ़ानी चाहिए। आ, कपड़े साड़ी भी चढ़ा सकते हैं। आ, सुहाग का सारा सामान चढ़ाया जाता है जिसमें चूड़ी, बिछिया, पायल, सुहाग का बाकी सामान चढ़ाया जाता है और तुलसी जी को सजाया जाता है। इसके बाद उन्हें एक पटरे के ऊपर लाल कपड़ा बिछा के उसके ऊपर इस गमले को रख देना चाहिए। दूसरे पटरे पे शालीमार जी की तस्वीर को रखना चाहिए। सामने एक कलश रखना चाहिए। उस कलश पे आम के जो है पाँच या सात पत्ते रखने चाहिए। उसके ऊपर एक दियाली में दीपक जलाना चाहिए। इसके बाद शालीमार जी की तस्वीर को पटरी समेत ही चारों तरफ परिक्रमा करनी चाहिए। इस, ये परिक्रमा चार बार या सात बार की जानी चाहिए। इसके बाद पटरे को शालीमार जी को उनके बगल में रख देना चाहिए। तुलसी जी को उनके बाईं तरफ बिठाना चाहिए। इसके बाद तुलसी जी को सिंदूर चढ़ाना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि ऐसा करने से तुलसी जी और भगवान विष्णु का आशीर्वाद हमें प्राप्त होता है। आशा करती हूँ तुलसी माँ की, विष्णु जी की, माँ लक्ष्मी की कृपा दृष्टि आप सब पे बसे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं पंडित शिप्रा सदैव आपसे विदा लेती हूँ। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। जय माता दी।